तो चलिए आज हम सुरू करते हैं तो आज का हमारा टॉपिक है और पेपर फर्स्ट और यूनिट फर्स्ट का है यह थर्ट सिमेश्टर का है और अगर आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर ले और घंटी का एकन को दरूर दबाले ताकि हमारी जो लेटेस्ट वीडियो है उसकी नोटिफिक्शन आप तक जल्दी पहुँचे तो चलिए सुरू करते हैं तो औरिजिन अप कोड़ेट अगे हम जब बात करते हैं तो आप इसमें सबसे पहले लिखेंगे इंट्रोडक्शन इंट्रोडक्शन फिर हिस्ट्री फिर fundamental character जिसमें तीन fundamental character मैंने हैं ठीक है जो प्रुफ करता है कि वो था है ठीक है कोड़ेटर हैं फिर हम इसके कुछ other important character के बारे में बात करेंगे फिर origin of जो एनिमल डाइवर्सिटी का सेकंड कॉपी है ठीक है वर्टिवेट जूलोजी के दो पार्ट से होता है एक दूसरा और कुछ होता है जिसमें से आप सेकंड पार्ट से यह लिया गया है ठीक है तो जब कॉड़ेटा की बात करते हैं तो इंट्रॉक्शन हम लिखेंगे Cordata word Greek सब्द के दो सब्दो Cordae and Eta से मिलकर बना है Cordae का अर्थ होता है रजू या string या जिसको Cord भी बोलते है तरटा Eta का अर्थ होता है सहित या वहान करना अर्थात रजू या कर्ड एक सद्रिट strong आधार सिल छड़ के आकार की structure है जो सरीर के back part को बेस प्रदान करती है इसे प्रिष्ट रजू या notocard करते है अर्थात notocard या जस सोरी अर्थात Cordae उसका definition दे सकते हैं कि Cordae वह जनतू होते हैं जिन में notocard पाया जाता है ठीक तो ये basically simple सा एक definition हो गया अब फिर हम history की बात करते हैं तो history में phylum cordata की स्थाफना जो discovery हुई थी ठीक उसको bell 4 1980 ने की थी deutory strong phylum में सबसे विसाल phylum cordata है इसका अंतरगर्थ मनुष सहीद भीन प्रकार के जीवी तथा existing animal आते हैं जो लुप्त हो चुके हैं वह animal आते हैं ठीक है अधिकान cordate वर्टिवेट एनिमल होते हैं like fish, reptelia, avis और word amphibians and mammals इस phylum के अंतरगर्थ पूरे word में 64, 6, 6, 9 जाती आने की species आते हैं एंड इंडिया में 5, 6, 6, 6 species पाई जाती है ठीक जो बाहरी sound आ रहा है उसको थोड़ा ignore करेंगे ठीक है फिर हम थर्ड बात करते हैं 3 fundamental cordate character जो cordates होते हैं उसके जो character है उनमें 3 basic character है जो की बहुत ही importance है और उसी के base word उन्हें cordates कहा जाते हैं तो सभी cordates animal के life के किसे ने किसी stage में special character show करते हैं जिनमें से पहला है नोटो कार्ड या corda dorsalis ठीक नोटो कार्ड को corda dorsalis भी कहते हैं दूसरा क्या है important वो है dorsal tubular central nervous system nervous system और thrust है pharyngeal, gill, cliff ठीक यह 3 main important fundamental character है जो की cordata पहा जाते हैं और उन्हें बेस पर उन्हें cordata कहा जाता है अब सबसे पहले क्या है नोटो कार्ड नोटो कार्ड या होता है नोटो कार्ड सभी corda dors animal के जीवन की किसी ने किसी अवस्ता में एक लचिली छड के रूप में मस्तिस्क के कुछ भागता संपूर्ण spinal cord अर्था central nervous system के नीचे और आहर नाल के प्रिष्ट तल की और फैली रहती है इसका निर्माण भून की मीजोडर्मस होता है ठीक है इसका निर्माण इंब्रियों की किस से होता है मीजोडर्मस होता है ठीक है इंब्रियों के तीन लेयर होता है मीजोडर्म अब हम बात करेंगे दुसरा पॉइंट डॉर्सल टेबुलर सेंट्रल नर्वस सिस्टम ठीक है जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम है सभी कॉर्डेट एनिमल के जीवन की किसी ने किसी अवस्ता में सरीर के प्रिष्ट भाग याना की बैक पार्ट में प्रिष्ट भाग पर अहरनाल तता नोटो कॉर्ड के उपर एक खोकली नली की रूप में फैला रहता है इस नली को नियूरो सिल कहते है ठीक है अधिकांस कॉर्डेट में इसका फर्स्ट पार्ट जो बहुंच सारी कॉर्डेट उसमें उसमें जो पहला पार्ट है वो फूल कर हेड्य या ब्रेंड का फार्मेशन करता है जबकि second पार्ड इस Пाइनल कर्ड का फार्मेशन करता है हाईर क्लास के नौन कॉर्डेट एनिमल जैसे के चुए जयरो काउकर निर्वर सिす्टम निर्वर कार्ड के रूप में अहर नाल के अधर तल पर प्रेजंट होता है जबकि Cordate में इसके Opposite होता है अध пон धने क्या होता है इसके Opposite होता है नॉन्स में क्या होता हैस孤 repSec Nasional 머न इने में संट्राण तो फेरंजिएल गिल्क्लिफ्ट बोल सकते हैं अप प्रतिक कॉडट के जीवन की किसने किसी अवस्ता ने फैरिंग की दिवार में जोडिधा लेटरल गिल्ट अवस्त बनती है यह मुलतह रेस्पीरिसन का कारय करती है ठीक है इन क्लिप्ट की त्रू फैरिंग सी गुःँघ क्लिफ्ट में लाइफटाइम होते हैं और किसमें भाग लेती है जब कि जो इस्तलिया होते हैं उनमें कि वॉयस्ता तक रहती है उसका अप्लर में यह बंद्ध हो जाती है इसके अलावा कॉड्रेट में special characters होते हैं जो कि non औरस में अपसेंट होते हैं त्हों करेक्टर समझे थीख अब उसके लाद कुछ सम अधर important character हम देखेंगे जिसके through हम coordinates को important जेते हैं ठीक है तो सबसे पहले就 coordinates cab animals ते हैं उनमें ventral heart होते है ठीक है सबी coordinates animal में clear muscular heart होते है जोकि body cavity की अधरभाग में इस्तीथ होते है coordinates animal में heart Moving on Pericardium से घिरा रहता है mein point है Pericardium से घिरा रिते हैं दूसरा क्या बात है जिसको बंद रक्त तंत्र बोलते हैं एक उपन तंत्र होता है यह दूसरा पॉंचता है। दूसरा पइंट है Closed Blood Vascular System सभी higher corded animal में blood, heart से artery में, फिर cells में बहता हुआ organs में पहुचता है यहां से blood, अन्य canals में बहता हुआ, veins में आता है जो कि blood को heart में वापस ले जाती है इस प्रकार blood एक चक्कर लगाती है non corded जैसे कि cockroach मेंle dh acab बहता रहता है ठीक इनमें रूधिर वाहिनों का अभाव होता है हायर कॉर्डेट्स में एलिमेंटर केनाल से ब्लड लाने वाली वेंस हार्ट में न जाकर लिवर में जाती है इस प्रकार एक हीपैटिक पोर्टल सिस्टम मनती है नौट कॉर्डेट्स में यह केरिक्टर नहीं होता होता है है यहाँ पे की लै। all-closed blood vascular system का जो की नॉन-coordidae architects का है इसमें आप देख सकते है कि hepatic portal system मनता है जिसमें यहां पर dorsal Sun d regards । डृर्सल blood vessel दिखता है देखी यहां पर जो ब्लड से उसका कि दिशा निर्धरित क्या गया है या ब्लड एक बार इधर से उधर जाता है फिर उदर से इधर जाता है तो इस प्रकार घूमता रहता है जिसको क्या बोलते हैं क्लोज ब्लड वैस्कुलर सिस्टम बोलते हैं ठीक यह नॉन कॉर्ड जिसका एक्जम्प लोगा अब बात करते हैं रेड ब्लड कारपल्स जो कॉर्डेट्स में ब्लड के लाल रंग का कारान हीमोगलोबिन होता है जो की आर्विस में पाया जाता है आप भी जानते हैं हीमोगलोबिन आर्विस में पाया जाता है और पर कुछ नॉन कॉर्डेट्स जैसे की केच्वा में हीमोगलोबिन होता है में दिफरेंस बताता है कि फिर हम बात करते हैं पोल सकते हैं और सकते हैं ओरीजिन उत्रोकिक एरा मतलब्लबू Regular सदी के ऑुरी विसियन पीरोड पीरोड में हुई है क्योंकि इस समूदाय के सबसे पुराने जिवासमे जवासम में की फॉसिलिस इसी पीरोड में चट्टानों में लबणियं मचonne के रूपमें पाए गए गए है थीक है जो fossils मिले हैं इसी पिरोड में मिले हैं इसी को देखके कहा गिजा जाता है कि जो faodates हैॉनका origin प्रेलजग को किरा में हुआ होगा będzie किरा में इस क्मलीटिक Origin के बारो में साएंटिस्स की दो ह110 है ठीक है दो चार सब्सक्राइब कुछ हाइप यह पोदिसिस के बारे में आपको बताया है तो जो है पोदिसिस पहला है वह एनिलेडा थियोरी है इस इस परिकलपना एनिलेडा और कोड़िट्स एनिमल के मंदब पाई जाने वाली då में हम्ós संक एनिमल को अगर हम सेम लेटे देखें तो दोनो में जो कारण हम इस ओरी का दिया गया था ठीक है लेकिन इस मत को वेगयनिकों का अधिक समर्तन प्राप्त नहीं है ठीक है बहुँ सारे में बहुत सारे खुबिया निकाले छो खerson曲 भी थी फिर सेकन्ड धी आती है 학नाडलमों धी इस तेयोरी को वेगयनिकों का समर्तन प्राप्त है हेमी कॉर्डेटा को फर्स्ट कॉर्डेट कहा जाता है ये क्रीमी के समान समुद्री जन्तु है जिन में मैन कॉर्डेट्स के प्रारम होने का संकित मिलता है ठीक है यहां से बोल सकते हैं कि कॉर्डेट्स का औरिजिन हुआ है क्योंकि यहां से जो मैन केरिक्टर है कॉर्डेट रखती है इस आधर पर प्रिष्ट वंस के निम लखित वंसक्रम को मानता देते हैं और ये जो थियोरी है इकाइनडर्म थियोरी इसको कीच ने दिया था जॉंसन मुलेर 1860 ठिक ये आपको एक अब्जिक्ट्टिव कुश्चन हो सकता है आप इसको नोट करिएगा तो इस थिय मिलड्बी के निम अनुसार उनका ओर उनसक्रम और एकला लगलार्वा से फिर okay कोईद आगे चलंगे टूरिक का लगलार्वा में विक्षित होता है फिर ब्रशक्ट्चनमा जिसका एक एक्जांपल एम्फियोक्सस है ठीक फिर हो ऑस्त्री ओ ऑस्ट्री को डर्म में जाता ह जिसके अंतरगत फीसेस आते हैं, फिर और्डोसियन फीरोड में जाता है, फिर लास्ट में टेटरापोडा में जाता है, इस प्रकार इस थियोरी जो इकाइनडर्मा थियोरी है, उसके तहद इन्होंने वन्सक्रम को इस प्रकार बताया कि सबसे इकाइनडर्मा फिर उससे डे इस परिकलम कनाकोज रोमर 1959 में दिया उनके अनुसार पैत्रिक डिट्रोस्टोम जो कि टेंटीगल्स को खाने वाले जीप थी जिनके म्यूकस से भरे रोम चिद्रों का यूज प्लैंक्टोंस को ट्रेप करने के लिए किया ज़ते था क्योंकि वो पानी में लहराया जाते थे जैसे की मोडन, लोफोफोरेट्स, टीरो ब्रांचास, हेमिकॉर्डेट्स, सिफेलो, डिक्टस एंड रैब्डो प्लूरा करते थे कुछ परिबर्तन के करान ग्रस्नी गील इन पीतरों में विक्सित होते हैं जो ग्रस्नी फेरिंग्स को छनली की तरह प्लैंक्टोंस को ट्रेप करने के लिए बनाता है क्योंकि पानी का प्रवा इसके माध्यम से गुजरता है फोर्थ थियोरी आता है जो हाइपोथिस है वह है यूरो कॉर्डेट्स ओरिजिन इस इधान को डबलू गरेश्टांग 1928 ने दिया था ठीक है यहां पे बहुं सारा अब्जिक्टिव कोश्चन बन सकता है कौन-कौन से सबसे पहले कि आपके पास कोश्च 1928 में दिया था एं एंजे बेरली 1955 दुनें मिलकर दिया था उन्होंने यूरो कॉर्डेट्स के टैटपुल लार्वा को महळत दिया जो की special cordage character को carry करता है ठीक है यहाँ पर भी देखिए special cordage character को देखकर ही इनोंने कहा था कि इनका जो origin हुआ होगा वो कहां से हुआ होगा यूरो कॉर्डेट्स हुआ होगा ठीक है गारस्टंग 98 गारस्टंग गारस्टंग 1928 ने सुझाव दिया कि कॉर्डेट्स का विखास से सैल फेल्टर फीडिंग करने वाले यूरो कॉर्डेट्स से हुआ जो अपनी नियो टेनी द्वारावाइस का अवस्था को खोकर लार्वाल स्टेज में विक्सित हुआ इनका थीओरी यहां तक बोलता ठीक है बहुत सारे थीओरी और हैं लेकिन इस वीडिएव परекलपने से ग्रूप से कोड़ेट्स की उत्पति को नहीं दर्साती लेकिन कुछ हद तक परिकल्पना हमें घ्ञान कराती है कि कोड़ेट्स एनिमल का ओरिजिन पेलो जाएक एरा के आसपास हुआ है तो रिफ्रेंस बाइक पाल बुक और टिवेट जुलोजी एनिमल डाइवर्सिटी सेक तक यू